आज के टाइम में कौन एक अच्छी स्मार्टवॉच नहीं खरीदना चाहता है, लेकिन बहुत सारे यूज़र्स ऐसे होते हैं जिनका बजट कम होता है, लेकिन मार्केट में इतने सारे ऑप्शंस हैं और बहुत सारे यूज़र्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छी स्मार्टवॉच कौन सी है। तो उसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। हालांकि प्राइस सेगमेंट में आप ये जज कर सकते हैं कौन कौन से फीचर्स हैं जो इस प्राइस सेगमेंट में फिट होते हैं। सो, मेरा नाम है मोहिनी और आज मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ चार ऐसी दमदार स्मार्टवॉच जो पाँच हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में आती हैं। सो पाँच हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में ऐसे बहुत सारे कॉमन फीचर्स हैं जो आमतौर पे स्मार्टवॉच में देखने के लिए मिलते हैं और ये बहुत ही कॉमन हो गए हैं, बहुत यूजफुल भी होते हैं। सो उसमें सबसे पहला फीचर है AMOLED डिस्प्ले। आजकल बजट रेंज वाली स्मार्ट वॉचेज में भी AMOLED डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा यूजर्स की डिमांड होती है वो है ब्लूटूथ कॉलिंग। सो मोस्टली अब जो पाँच से दस हज़ार रुपये वाली स्मार्टवॉच भी आ रही हैं उनमें ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर मिलने लगा है। इसके अलावा कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो बहुत ही सिलेक्टेड स्मार्ट वॉचेज में देखने के लिए मिलते हैं, वो भी पाँच हज़ार रुपये से भी कम प्राइस सेगमेंट में, तो वो है GPS और एक अच्छा बैटरी बैकअप। सो मैं आज आपको ऐसी ही स्मार्ट वॉचेस के बारे में बताऊंगी जिनमें सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, वो भी कंबाइंड। सो, आपका भी बजट अगर पाँच हज़ार रुपये और आप एक अच्छी स्मार्ट वॉच खरीदना चाहते हैं जो देखने में भी गुड लुकिंग हो और इन सारे फीचर्स से भरी हुई हो, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सो, इस लिस्ट में जो हमारे पास सबसे पहली स्मार्टवॉच है वो है crossbeats ignite S five smart watch. ये एक लेटेस्ट लॉन्च स्मार्टवॉच है। इस वॉच की सबसे खास बात यह है कि इसमें आपको 1.96 इंच का एक बड़ा AMOLED डिस्प्ले मिलता है। साथ में ये एंटी ग्लेयर स्क्रीन के साथ आता है और इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसे फीचर्स का भी सपोर्ट मिलता है। इसके अलावा वॉच के खास फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको 500 से ज़्यादा वॉच फेसेस मिलते हैं जिसे आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। साथ में calculator, snap charge, AI health features, advance Bluetooth calling भी इसमें आपको मिलती है और साथ में इस वॉच को आप अपनी वॉइस से कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सारे बहुत ही पावर पैक फीचर्स हैं और भारत में आप स्मार्टवॉच को सिर्फ पाँच हज़ार रुपये में ख़रीद सकते हैं। इतनी कम कीमत में इस वॉच में बहुत ही अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं। साथ में ये बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च है और इसका जो लुक है वो भी बहुत अमेजिंग है। अब इस लिस्ट में जो दूसरी स्मार्टवॉच है वो है realme watch 3 pro। ये भी अपने आप में एक बहुत ही अमेजिंग स्मार्टवॉच है। अब इसके कुछ खास फीचर्स की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको एक प्लास्टिक बिल्ड मिलता है, बहुत ड्यूरेबल स्मार्टवॉच है, बिल्ड क्वालिटी मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगती है और ये भी आती है पाँच हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में। सो, कुछ हाईलाइटेड फीचर्स जो है वो है इसमें three hundred forty five M H की बैटरी है। आमतौर पर स्मार्टवॉचेस में इतनी बड़ी बैटरी देखने के लिए नहीं मिलती है, इसकी वजह से स्मार्टवॉच में आपको लॉन्ग बैटरी बैकअप मिलता है। साथ में सिंगल चार्ज में दस दिन तक का बैटरी बैकअप ऑफर करती है। एक और ख़ास बात है वो है इसका ब्लूटूथ कॉलिंग सपोर्ट। इस वॉच के ज़रिए आप अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करके बात कर सकते हैं। अब डिस्प्ले की बात करेंगे तो इस वॉच में आपको 1.78 इंच का एक AMOLED डिस्प्ले मिलता है। सो ब्लूटूथ कॉलिंग और AMOLED डिस्प्ले अपने आप में ही बहुत अच्छे फीचर्स हैं।
साथ में इसका जो डिस्प्ले है वो 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट के साथ आता है। इससे क्या होता है ना, डिस्प्ले की परफॉर्मेंस बहुत फास्ट हो जाती है। साथ में ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर को भी सपोर्ट करता है और इसमें ए I N C का सपोर्ट दिया गया है। सो ये जो सारे फीचर्स हैं बहुत ही एडवांस फीचर्स हैं और खाली आपको पाँच हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में मिल रहे हैं, जो पर्सनली मुझे भी बहुत पसंद आते हैं। इस लिस्ट में जो सबसे लास्ट और आखिरी स्मार्टवॉच है और ये है वन प्लस की नॉर्ड वॉच। जैसा कि नाम से पता चलता है, और ये वन प्लस लवर्स के लिए बहुत अच्छी होगी। और वन प्लस की जो स्मार्ट वॉचेज़ हैं वो क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छी लगती हैं, मुझे भी पर्सनली बहुत पसंद है। सो इस वॉच की खास बात यह है कि ये प्रीमियम लुक के साथ आती है और इंडिया में आप इसे पाँच हज़ार रुपये में खरीद सकते हैं। इस वॉच में two hundred thirty M H की बैटरी मिलती है। हालांकि इस वॉच का जो एक ड्रॉबैक फीचर है वो है कि इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। सो मोस्टली जो इस प्राइस सेगमेंट में वॉचेज आती है उनमें ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट मिलता है, लेकिन ब्लूटूथ कॉलिंग नहीं होने की वजह से जो स्मार्ट वॉच का बैटरी बैकअप है वो बहुत अच्छा है। इसके अलावा इस वॉच में बहुत सारे अच्छे हेल्थ फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग है, SpO2 tracker है, स्टेप काउंट आप कर सकते हैं, स्लीप मॉनिटरिंग है। सिंगल चार्ज में स्मार्टवॉच 10 दिन तक का बैटरी बैकअप ऑफर करती है। डिस्प्ले फीचर्स की बात करते हैं तो इस वॉच में आपको मिलता है 1.78 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले जो 500 निट्स की ब्राइटनेस सपोर्ट के साथ आता है और इस 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट करता है। ये बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है, डिस्प्ले की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत स्मूथ है और आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, उससे जो टच रिस्पॉन्स है वो भी बहुत फास्ट हो जाता है। इसके अलावा जो वॉच की बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है क्योंकि ये मेटल फ्रेम में आता है जो उसको बहुत प्रीमियम लुक देता है। वहीं वॉच के कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में बात कर लेंगे। सो ये watch I P six eight rating के साथ आती है जो इसे वाटरप्रूफ स्मार्ट वॉच बनाती है। इससे आप इसको थोड़े बहुत आउटडोर एक्टिविटीज़ या वाटर एक्टिविटीज़ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये वॉच में 105 स्पोर्ट्स मोड का एक्सेस मिलता है। सो स्पोर्ट्स लवर के लिए तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। सो ये थे स्मार्ट वॉच के सारे खास फीचर्स और आप ये नहीं जानते होंगे कि ये one of the best selling smart watch है। सो ये थी हमारी पाँच हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में आने वाली टॉप थ्री स्मार्ट वॉचेस। सो इनकी खास बात यह है कि आपके बजट में फिट होती है, ये पॉकेट फ्रेंडली है, ब्लूटूथ कॉलिंग और AMOLED डिस्प्ले जैसे आपको दमदार फीचर्स भी मिल रहे हैं। सो अगर आप भी एक अच्छी स्मार्ट वॉच खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं और आपका बजट पाँच हज़ार रुपये से कम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसके अलावा ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल था या नहीं हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें।